सुन्स एक्जाम आ रहा है, जाधा टाइम नहीं बचा, 90 दिन से कम बचाएं, इस संडे को आपका मौक टेस्ट भी है, आप इस समय काफी जाधा प्रेशर में होंगे, बहुत जाधा खुद के ओपर शक होता होगा कि क्या मेरा चांस है 16 लाग बच्चों में, तो मैं आपको इ intelligent हो या घदे हो, ठीक है, यह बकवास question है, ठीक है, दिस इर्रेलेवंट, ठीक है, और यदि आपको कोई भी एक communicate करता है, कि आपकी उकात नहीं है, आप उस इंसान से बात करना बंद कर दो, ठीक है, he's a useless person, you don't need to talk to him because कोई भी पैदाईशी intelligent नहीं होता, ठीक है, how important a factor is intelligence in cracking need, और आप इसको acquire कर सकते हैं कि intelligent को, मैं इसको मानता हूँ, और मैं इसको नहीं मानता, मुझे लगता है कि 99% success, ठीक है, hard work है, 1% intelligence है, और यदि intelligence बहुत बड़ा factor है भी, तो आपने सुनी होगी, स्टोरी अभी मन्यू, गर्ब में, सुबद्रा के, उसे सारी स्टोरी सुन ली थी कि कैसे चक्रवियों में गुस्ते हैं, चक्रवियों से भाराना नहीं सीखा था, स्टोरीज हैं, ठीक है, असलियत में कोई पैदाईशी intelligent नहीं होता, सब मेहनत करके intelligent मनते हैं, अपने दिमाग में बठा लीजिए, कोई mediocre नहीं होता, ये बात मैं 100% guarantee से बोल सकता हूँ, आप अपने दिमाग में बठा लीजिए, जो दो सबसे important चीज हैं, आपको successful होना है, ठीक है, तो आपको अपने दिमाग में दो चीज़े बठानी होंगी, self-believe, खुद के ओपर विश्वास, यदि आपका है तो चीज़े हो जाएंगे, खुद के ओपर ही विश्वास नहीं है, तो गेम चालू होने से पहले खतम हो गया, पहली बॉल पे आउट होंगे, खुद के ओपर विश्वास रखो, यह सब बक्वास है, आपको यह दि लगता है कि आपके आसपास कोई बहुत पढ़ाकू लगता है, मोटा चश्मा है, क्लास में टॉप करता था, उसका नीट में गैरेंटी सेलेक्शन होगा, आपका नहीं होगा, रिजल्ट के बाद देख लेना, मैंने तो बतेरे केस देखे हैं, खुब उचलते हैं, बहुत सारे लोग अल्टिमेटली कुछ नहीं होता, और बहुत सारे लो डिसिप्लिन चाहिए, कॉम्पिटेशन है, हेवी कॉम्पिटेशन है, मौलाना अजाद में हर बच्चा नहीं जा सकता, एम जैली में हर बच्चा नहीं जा सकता, वही जाएगा जिसमें इमेंस डिसिप्लिन है, उसका एक डेली रूटीन है, रात को सोने का टाइम, सुबह उटने का टाइम कितने घंटे पड़े कितने घंटे दोस्तों से बात की कितने घंटे खाना खाया कितने घंटे ना है यह सारी चीज़े फिक्स क्योंकि जानता है कि discipline सबसे इंपॉर्टन चीज़ है आपको एक दिन में 16 घंटे पड़के तीन दिन बिमार नहीं होना आपको पता है कि आप कितनी capability रखते हैं आप कितना दिन में absorb कर सकते हैं उस तरह से कि आपको थकान ना हो क्योंकि आपको पता है कि आपको हर रोज मैनत करनी है एक टारगेट सेट करते हैं discipline का discipline का मतलब यह नहीं है कि मेरा target ए एम जैली discipline का मतलब मेरा target करता हूं जो कुछ भी target हो सकते हैं मैंने आपको तीन टाइप के काम करना है इस टाइम पर आपको आपको अपने वी के रहाइस करने जो मॉक्ते से पता चलिए और आपको ठीक है और उसके बाद आपने टार्गेट सेट कर लिए टार्गेट खतम करने के लिए जो भी चैप्टर की आपको थियोरी पर नहीं थी थियोरी पड़ते हैं जो भी चैप्टर के एंसे क्यों करते हैं हर अफ्टे मॉक्त थित यह डिस्सिप्लिन चाहिए और सेल बिलीव इस भकवास के बारे में सोच नहीं है इस लसके बारे में सोचरा नहीं है इंचलिजन्स ओवरे टीटेड है क्योंकि 99 परसेंट थो Хट़ता है मैं आपको यह परम कराना चाहता है तो मैं आपको रेगिलर smells lamps कराना चाहूंगा जो आप खुदके बारे में सोचते हैं अभी बहां निकाल दीजें नहीं तो आपका सेलेक्शन नहीं होगा दूसरी चीज यदि आपको कोई यह कहता है कि आपके बसकी नहीं है आप कोई और डिसाइड करेंगे आपके बसकी क्या है कोई और डिसाइड नहीं करेगा होफुली स्टूडेंट्स आप लोग को यह बात समझ में आ गई होगी मुझे आप से प्रामिस चाहिए आप इस जर्नी में और आगे जो भी जर्नी करेंगे मुझे वीडियो के कॉमेंट सेक् नहीं करेंगे क्योंकि इंसान की क्या capability है वो खुदी जानता कोई और उसे कभी भी नहीं बता सकता ठीके बच्चों